तो दोस्तों, अगर आप भी परेशान हैं अपने हाथ पैर कमर दर्द से, घुटनों के दर्द से, कमजोरी से, थकान से, तो मात्र इस नुस्खे को यूज करिए और आप अपनी कमजोरी, थकान और घुटने का दर्द, कमर का दर्द, मांसपेशियों का दर्द जड़ से खत्म करिए। मात्र इस एक कप नुस्खे से आपके हाथ पैरों का, कमर का दर्द, मांसपेशियों का दर्द, सूजन बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। पुराने से पुराना दर्द आपका छू मंतर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना दोस्तों, मैं शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, इस नुस्खे को तैयार करने के लिए हमें लेना होगा सबसे पहली सामग्री दूध, यानी कि मिल्क। तो हम क्या करेंगे, एक कप हम दूध ले लेंगे। दोस्तों, दूध में भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है, आयरन होता है, विटामिन होता है और इस दूध को हम क्या करेंगे, गर्म कर लेंगे। हम इसे थोड़ा तेज गर्म कर लेंगे, यानी कि ज़्यादा गर्म कर लेंगे। दोस्तों, दूध से क्या होता है, हमारी हड्डियां मजबूत होती हैं और साथ ही साथ जो हमारी हड्डियां होती हैं उनमें कैल्शियम की पूर्ति करता है ये दूध। दोस्तों, 40 के बाद जो हमारी हड्डियां होती हैं उनमें कैल्शियम की कमी होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसी वजह से हमारे कहीं कमर में दर्द होता है, घुटने में दर्द होता है, ज्वाइंट पेन में दर्द होता है, जोड़ों में दर्द होता है। तो आप इस नुस्खे को लीजिए और आपके हड्डियों की कैल्शियम कमी पूरी होगी, जिससे कि आपके शरीर में चुस्ती आएगी, फुर्ती आएगी। तो यहाँ पे हमें दूध को बहुत ज़्यादा गर्म करना है और उसके बाद में इस दूध को मैंने कप में डाल दिया है और अब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमें मात्र दो से तीन चुटकी डालना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। यहाँ पे मैंने तीन चुटकी हल्दी पाउडर डाला है। दोस्तों, हल्दी पाउडर आप सभी लोग जानते हैं सूजन को भी कम करता है, दर्द को भी कम करता है। इसको पीने से आपको एक बार में ही रिजल्ट दिख जाएगा। कितना भी भयंकर से भयंकर दर्द आपके शरीर का बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा, चाहे वो जोड़ों का हो, चाहे वो घुटने का हो, चाहे वो कमर का हो। दोस्तों, एक तो इस नुस्खे से आपका दर्द भी खत्म होगा, साथ ही साथ आपकी स्किन भी टाइट होगी, यानी कि चेहरा है ना चमकने लगेगा। क्यों चमकने लगेगा? जब इस नुस्खे को आप पिएंगे तो इससे जो हल्दी पाउडर होता है ये एंटीबैक्टीरियल गुण होता है और एंटीवायरल गुण होता है, एंटी फंगल गुण होता है। तो ये क्या करता है, आपके चेहरे पर मुहासों को भी नहीं निकलने देगा, किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन को ये रोकता है। तो यहाँ पे मैंने, अगर आपको दूध को मीठा करना है तो इसमें आप थोड़ी सी मिश्री डाल सकते हैं। आप मिश्री डालिएगा, चीनी वगैरह कुछ ना डालें। और अगर आप डायबिटीज के पेशेंट हैं तो इसमें मिश्री वगैरह यानी कि मीठा वगैरह कुछ ना मिलाएं। दोस्तों, इस नुस्खे को आप जरूर यूज करना, जरूर पीना और आप खुद ही देखेंगे, आप मात्र दो से तीन बार पी पाएंगे और इस नुस्खे से आपको आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा।
कुछ दिन लगातार इसे यूज़ करेंगे तो आपके कमर का, घुटने का, मांसपेशियों का, जोड़ों का दर्द बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा, छू मंतर हो जाएगा। दोस्तों, आपने देखा होगा किसी को जब चोट लग जाती है, अंदरूनी चोट लगती है, तो आपने देखा होगा हल्दी वाला दूध पिलाया जाता है। और ये हल्दी वाला दूध बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमारे मांसपेशियों के दर्द सूजन को जड़ से खत्म करने में तेजी से मदद करता है। तो आप इस नुस्खे को पिएंगे कब? आपको लेना है इस नुस्खे को रात में सोने से पहले। रात में सोने से पहले इस एक कप दूध को आप पी लीजिए और पी करके आप सो जाइए। आप बस इतना सा आपको परहेज करना है, थोड़ी ठंडी चीज़ों को आप अवॉइड करें, यानी कि आइसक्रीम वगैरह, ठंडा पानी, कूलर, एसी, इसमें आप ना लेटें। हाँ, बस आपको लेटना है तो आप पंखा चला करके लेट सकते हैं। तो दोस्तों, लगातार इस नुस्खे को आप 20 दिन तक पी लीजिए। आप देखना आपके कमर का, घुटने का, मांसपेशियों का, हाथ का, पैर का, जोड़ों का दर्द बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। इससे एक तो सूजन भी खत्म होगी और साथ ही साथ आपके मांसपेशियों का जो ब्लड का संचार है वो भी तेज होगा, जिससे कि आपका सारा दर्द छू मंतर हो जाएगा। लेकिन इस नुस्खे को आपको रात में सोने से पहले गरम गरम ही पीना होगा। जैसे आप चाय पीते हैं उस तरीके से आप सिप सिप करके पी लीजिए। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।